दोस्तो मैंने एक मेने पिछ एक वीडियो अपलोड कर दिया था जो कि था पावर शक्ती स्प्रेयर दोस्तो वह मशीन छोटा सा लिकिन उसके काम बहुत थे तीके अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के एंड में आपको वीडियो मिल जाएगा बहुत ही अच्छा म लेकिन मिलेगा कैसे क्योंकि दोस्तो वह जो मशीन था पावर शक्ती स्प्रेयर का वह मैंने खरीदा था ओफ-लाइन से मतलब दुकांदार से खरीदा था बहुत सस्ता मिला था लेकिन वही मशीन आज आज आमेजन के उपर देखेंगे तो वह मिल रहा है लगबग साड़े चार हजार के असपास और यह तो आपको पता है कि आमेजन के उपर बहुत सारी कीमत रहती है ठीक है अगर वह मशीन आपको अफ-लाइन नहीं मिल रहा है तो महीं आपको कुछ चीजे बताऊंगा तो उस चीजे से आपको बहुत सस्ता पड़ेगा और आप उसको घर पी बन सकते हैं थोड़ा सा चीज बताऊंगा और इसका और वीडियो जो डिटल में है वो कुछ दिन के बाद अप्लोड हो जाएगा ठीक है तो आपको वो मशीन यह वाला जो आप देख रहे हैं मशीन तो इसको हम कैसे बनाएंगे इसके जो पार्ट से हम मंगाएंगे अभी इसक और क्या चीज़े लगेंगी आपको मैं बताता हूं सबसे पहले आपको लगेंगी यह वाली दो मोटर जो कि मैंने इस पैनल बॉक्स के अंदर हमारे फिटिंग कर दिये क्योंकि दोस्तों यह जो पैनल बॉक्स है बहुत ही टगड़ी वाली चीज़े इसके अंदर सभी ची मिलेंगे यह दो रह ब्लैक तार मिलेंगे अप एक रेंड और एक ड्र जोड़िंगे तो एक मोटर ऊण होगी और एक रेंड तायर आप अगर बैटरी को जोड़िंगे तो इसके दो मोटर गुमेंगी इस तरह आप मोटर को गुमा सकते हैं इसकी जो कीमत है आपको मार्केट में लगबग यह 700 रुपए के असपास मुझे मिला है तो आपके यहां पे 700-800 इतना मिल सकता है आमेजोन के उपर यह 800-900 रुपए का मिल जाएगा लेकिन अगर मार्केट से करेंगे तो यह 700 रुपए मिल जाएगा यह पहला चीस लगेगा इस मोटर के अंदर यहां पे एक इनपूट होगा यहां पर आपको इनपूट देना होगा स्वारी दोस्तों यहां पर इनपूट देना होगा यहां पर आरो दिखाए यह जो pipe है वो जुड़ेगा इस gun को ठीक है तो इस gun से आप spray कर सकते हो या फिर कुछ भी कर सकते हो यह जो दो motor है लगबग आप अपनी खेती के अंदर 300 feet जो pipe है ऐसा वाला 300 feet जो pipe है उसको लगा कि खेती के अंदर spray कर सकते हो लेकिन मैंने देखा नहीं है ऐसा कहते हैं ठीक ह तो यह दो motor चाहिए 700 रुपे खर्चा हुआ फिर चाहिए आपको यह वाली बैटरी यह वाली जो बैटरी चोटी है अगर दो motor आप यूज करें तो इसके लिए लगेगे आपको बड़ी वाली बैटरी तो इसके जो double जो बैटरी है वो मिल जाएगे आपको 1200 रुपे में य यह दोस्तों आपको चार्जर लगेगा इस बैटरी को चार्ज करने के लिए चार्जर लगेगा जो कि आपको मार्केट में 1500 से लेके 200 रुपे तक मिल जाएगा उसके आपका जो सामने का जो आडप्टर उसको कट करके यहाँ पर आपको प्लस माइनस देके ठीक से आपको इस बैटरी को चार्ज करना है बस यह तीन चीज़े होंगी तो आपका काम चल गाया तो कितना खर्चा हुआ हमारे टोटल 1200 रुपे खर्चा हुआ ठीक है यहां तक तो यह मोटर यह बैटरी और एक चार्जर यह काम खतम हुआ अब आपको चाहिए यह 70 रुपे वाला एक जो पाइप है वो आप किसी भी चीज की मतलब पानी के अंदर टंकी के अंदर डालो दुसरा जो है यह जो पाइप है इसको यह वाला गन जोड़ दो यहां पर मैने तोड़ दिया है तो यह वाला गन जोड़ेंगे तो आपका जो मशीन है पूरी तरह से आपका चलने ल नहीं है तो फिर मंगा लो उसमें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है लेकिन बहुत महेंगा हो रहा है लेकिन आप सस्ते में इसको मैं बताता हूँ दो हजार पास्व से ज़्याद आपको खर्चा नहीं होगा ठीक है तो यह आपको छुट्टी छुट्टे पार्ट लाने मैंने भी लाया था यह देखिए दो मोटर लाके मैंने पैनल बकस के अंदर फिटिंग कर दिया है यह जो दो तार जो है वो मोटर को जोड़ दिया मैंन आवाज सुन सकते हैं एक बंद रखा है मैंने एक चालू रखा है यह जो दोस्तों यह मैंने मशिन जो बिटाया है मतलब दो मोटर जो बिटा हैं वो मैं इस्तमाल करता हूँ इसके अंदर की दावाईया चोड़ने कि लिए लेकिन फिलाल मैं जोड़ नहीं सकता क्यूंकि कि पाइब नहीं है बहुत ही दिक्कत वाली बात है उसको پूरा ख़़ना पड़ेगा और फिर यहां पर यहां पर इन गंग है यहां पे जो बना पड़ेगा फिर आपको दिखाणना पड़ेगा लेकिन बहुत सारी चीजर फॉल्ट हो जाएगी य किन मानिया जो पावरliche स्प बस जोस्तों यही है समझ में आया यह 700 रुपए बैटरी के 1300 रुपए चारजर के 1500 रुपए और यह गन और बाकी पाइपस मिला के इसके 2400 रुपए पकड़ के चलिए तो यह पुरा 2500 रुपए में आपका बन जाएगा इस तरह अगर आप कमेंट करेंगे तो शायद मैं इसक गुमा की दीख आई है तो शायद वो वीडियो अगर आपको देखने को मिलेगा तो बहुत कुछ आप सिख जाएंगे जोडना भी सिख जाएंगे कोई खास चीज नहीं मैं आपको जोडने का तरिका बाता था हूं यह जो रेड़ तार है इस मोटर का यह रेड़ तार इस इस वाले पॉइंट पर जोड़ दो यहां पर रेड़ है उसको प्लस वाले पॉइंट पर जोड़ दो यह जो दो मोटर के दो ब्लैक तार है यह वाला एक ब्लैक तार है और यह वाला ब्लैक तार है आप देखेंगे यहां पर रेड़ तार और दो ब्लैक तार है उसको एक क आपको ब्ड़ोड दाना त उपको ब्लेक तार नर Gulf qui करना यो, तो आप जिसी ऐसी लगाएंगे तो, आपके मोटर घुमेंगी और पानी, खिचना लगेंगी इसा ही जोड़ना है और कुछ नहीं और मेरे पास charger नहीं वरना दिखा तो आपको उसका adapter तोड़ देना है पर एक पिन आपको बोल्डे के अंदर लागाना और दूसरी दो आयरा है एक प्लस को प्लस और माइनुस को माइन जोड़ देना तो आपको बैटरी डारेक्टली चार देना है और जिस साइड इंपुट है ये वाला तो इसको आपको पानी के अंदर डाल देना है और अगर आप चाहते हैं कि खेती के अंदर स्प्रे करना है तो मेरी तरह इस तरह आप पैनल बॉक्स के अंदर फिटिंग कर लो मैं क्या करता हूँ ये सारा जो चीज है अभी दि जाएगी थोड़ा सा डेमो देखा हूँगा मैं आपको दिखिया अन हो गया थिके तो इस तरह ये जो है पानी के अंदर डालेंगे तो आटिमेटिक अन हो जाता है तो मैंने कुछ इस तरह बनाया है तो चले दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी दूरू कमेंट बॉक्स में लेके बात आना ठीके मिलते हैं किसी ऐसी नेक्स टेड़े में तब तक लिए टेक के रहें गुडबाई